Hello traders and welcome to the studio. Members, IndiGo को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे थे। एंट्रीज हमारी 1845.40 इस वाले पॉइंट पर हमारी एंट्री थी। Stop-Loss 1837.30 एग्जैक्ट जो डे का हमारा स्विंग था वहाँ पर हमने अपने स्टॉप लॉसेस लगा रखे थे। काफ़ी अच्छी तरह से इंडिगो अप साइड की तरफ जाता हुआ हमें नज़र आया था बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक, लेकिन इसके बाद से ये जो गिरना शुरू हुआ है तो अभी ये हमारा बिल्कुल कॉस्ट टू कॉस्ट पर आके रखा हुआ है, कोई बहुत बड़ा मोमेंटम इसके अंदर नहीं आया। हमारे एक्चुअल जो टारगेट्स इसके अंदर थे 1875.50, यहाँ तक के टारगेट्स का हम वेट कर रहे थे बिकॉज एंट्री के टाइम पर हमें हमारे जो टारगेट्स समझ में आ रहे थे वो 1875 के थे। देखिए दूसरी चीज़, ये स्टॉक हमने सेलेक्ट कैसे किया आप सभी को मालूम है। फटाफट स्टॉक स्क्रीनर, जब हमारे पास जो मेरी वॉच लिस्ट में जितने भी स्टॉक है, जब हमको कोई भी हमारे लेवल पर नहीं मिलता या कोई अच्छा मूव दिखाने की एक्सपेक्टेशन हमें किसी स्टॉक के अंदर से जब नहीं रहती है, तब हम जाते हैं फिर अपने अलग के रिसोर्सेज पर, मतलब कि मेरी वॉच लिस्ट से हट करके जो रिसोर्सेज हैं स्टॉक को सिलेक्ट करने के, वहाँ से अपने स्टॉक सेलेक्ट करते हैं। तो उसी का हमारा एक माध्यम है फटाफट स्टॉक स्क्रीनर। ये भी एक तरीका है जहाँ से हम अपना स्टॉक सेलेक्ट करते हैं। तो फटाफट स्टॉक स्क्रीनर पर जब आप आओगे तो देखिए यहाँ पर काफ़ी सारे स्टॉक्स, इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, आपको ओपन करके दिखाते हैं। जैसे ये आ गया, अब इसमें एन कॉलम पर जाने के बाद में सीधे जेड टू ए कर देंगे। जेड टू ए आप करोगे तो देखिए औरो फार्मा, एल्यूमिनियम, इसी तरह से जब आप नीचे चलते चले आओगे तो आपको ग्लेनमार्क भी दिखाई पड़ेगा। ग्लेनमार्क को भी हम मॉर्निंग में देख रहे थे ट्रेड करने के लिए, बट अच्छा नहीं लगा, ये स्टॉक हमें समझ में नहीं आया तो हमने इसको छोड़ दिया, ट्रेड नहीं किया। फिर हम नीचे की तरफ आए, एन एम डी सी हमको देखा, ये भी समझ में नहीं आया, छोड़ दिया। फिर हम इंडिगो पर जाकर के शिफ्ट हो गए कि इंडिगो के जो प्राइस एक्शन हमें नजर आ रहे थे ये ठीक ठाक प्राइस एक्शन थे, क्योंकि उस वक्त ये पूरी एक्सेल फाइल के अंदर भी ये स्टॉक ग्रीन में था एंड अप साइड के मोमेंटम हमें इसके अंदर एक्सपेक्टेड थे। ये तो बात हो गई कि इंडिगो को हमने सिलेक्ट कैसे किया, ये हमने बता दिया। फटाफट स्टॉक स्क्रीनर पर नाइन्थ नंबर पर ये स्टॉक आया था और जितनी वॉल्यूम की एक्सपेक्टेशन हमको रहती है उतनी वॉल्यूम इसके अंदर हमें दिख गई थी, जिस वजह से हमने इसको ट्रेड किया। दूसरी चीज़, इंडिगो पर जब आप आओगे तो देखिए वॉल्यूम के ब्रेकआउट्स तो आपको नज़र आ जाएंगे बहुत ईजिली। देखिए कितनी ठीक ठाक एक अच्छी खासी वॉल्यूम का ब्रेकआउट हमें मॉर्निंग में इंडिगो के अंदर दिखाई दिया। जो टारगेट्स भी हमने इसके अंदर लगाए थे, कल का जो मेरा डे हाई का एरिया था ये कहीं ना कहीं हमको हमारे टारगेट एक्सपेक्ट कर रहे थे, बट अगर प्राइस यहाँ तक जाता तो थोड़ा बहुत ये था एक्सपेक्टेशन कि 1875 जो कुछ राउंड नंबर्स हैं प्राइस इस रेंज तक आने की कोशिश करता। तो ओवरऑल आप ये मान सकते हो कि ये अप साइड का एरिया हमारा टारगेट पॉइंट था। क्लियर है। अब डे टाइम फ्रेम पर एक बार इंडिगो को देख लेते हैं कि ट्रेड करने से पहले हमने किस तरह से इसको रीड किया था। यहाँ पर आ जाइए, देखिए इसके अंदर ये वाली एक कैंडल है। बेसिकली होता क्या है, हम इस तरह का ट्रेड एग्जीक्यूट करने से मना करते हैं कि किसी दिन अगर ज़्यादा बड़ी कैंडल बन गई हो, मतलब एंगल्फिंग कैंडल अगर डे टाइम फ्रेम पर आपको दिख जाए, प्रीवियस डे की कैंडल हमारी छोटी कैंडल बनती है और नेक्स्ट डे इतनी बड़ी कैंडल बन जाए और इसके अगले दिन अगर हमें ट्रेड करना है तो उसको अवॉइड करते हैं।
हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करते। अब क्योंकि अभी हमने आपको बताया कि फटाफट में जब हम आ रहे थे तो यहाँ से यहाँ तक हमें कोई भी अच्छा स्टॉक समझ में नहीं आया, इवन जिंदल स्टील भी हमें अच्छा नहीं लगा। इस वजह से इंडिगो के अंदर थोड़ी बहुत एक्सपेक्टेशन थी हमें कि मोमेंटम कुछ ये दो या ढाई परसेंट का मोमेंटम हमें दे सकता है, जो कि मेरे लिए सफिशिएंट है। इस वजह से हमने रिस्क लेते हुए इंडिगो को ट्रेड किया। ओके, अब देखिए इसके अंदर क्या हुआ है, क्योंकि सभी रेंजेस को चलिए हम डिलीट कर देते हैं। अभी डे टाइम फ्रेम पर मेरी एनालिसिस क्या थी और एंट्री हमने किस पैटर्न के थ्रू ली, बिकॉज उसके ऊपर ऑलरेडी हमने एक वीडियो अपलोड किया है, आज हमने उसी के थ्रू ट्रेड एग्जीक्यूट किया। सो बहुत अच्छी तरह से इस वीडियो को समझने की कोशिश कीजिएगा, बहुत सारे डाउट्स आपके मे बी क्लियर हो जाएंगे। एक्सपेक्टेशन आपसे सिर्फ इतनी ही है हमारी कि आप वीडियो को लाइक करोगे, कमेंट्स करोगे, बिकॉज आगे जो भी वीडियो हम अपलोड करते हैं उसके नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहें। यहाँ पर सबसे ज़्यादा वॉल्यूम आप देख रहे होगे कुछ ये वाली है कैंडल जिसके अंदर सबसे ज़्यादा वॉल्यूम आई। एट्थ सितंबर के बाद प्राइस देखिए मेरा नीचे की तरफ गिरा। वॉल्यूम्स को हमने थोड़ा सा, चार्ट को थोड़ा सा जूम कर लिया है ताकि वॉल्यूम और प्राइस दोनों हमें साफ-साफ नज़र आ जाए। ठीक है, प्राइस देखिए नीचे की तरफ गिरा और जो कैंडल हमने भी मार्क की है प्राइस यहाँ पर आकर के, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट कैंडल है, प्रीवियस डाटा हम रीड कर रहे हैं, तो अगर ये इंपॉर्टेंट कैंडल है और प्रीवियस डाटा हम रीड करते हैं तो हमको हमारी कैंडल के साथ ये अलाइनमेंट चाहिए होगा। ये भी मेरे लिए एक सपोर्ट का एरिया बनता है। ठीक है, हमने यहाँ पर इसका सपोर्ट मार्क कर लिया। ये पूरा समझ पा रहे हैं ना, ये जोन बन गया मेरे लिए, ये सपोर्ट का एरिया बन गया। अब यहाँ से क्या हो रहा है कि प्राइस मेरा अप साइड का मोमेंटम और इसने वॉल्यूम को इंक्रीज कर दिया। मालूम है आपको ये स्ट्रक्चर पहले भी तीन से चार बार हम आपको बता चुके हैं। वॉल्यूम नीचे की तरफ गिरी है प्राइस, इसके बाद में वॉल्यूम अप साइड की तरफ चला गया प्राइस। अब अगर इसको ऊपर की दिशा में जाना है तो क्या करना होगा, हमारी इस ग्रीन वाली कैंडल के हाई इसको ये ब्रेक कर देगा। समझ पा रहे हैं, ग्रीन वाली कैंडल का जो हाई है ये ब्रेक होना चाहिए। बट प्राइस ने क्या किया है, जब से ये ग्रीन कैंडल बनी है ये अपनी इस रेंज के अंदर ही घूम रही है। यहाँ पर लो लो हाई लो, देख पा रहे हैं हाइज डाउन साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। हाइज जितने भी लग रहे हैं कैंडल्स के वो नीचे की दिशा में हो रहे हैं। और अगेन देखिए क्या हुआ है, अब ये हमारी ग्रीन कैंडल बन गई और इसके बाद में नेक्स्ट जो ग्रीन कैंडल बनी है वो ये वाली बनी है। तो इस तरह से हमारे पास एक पूरी रेंज बन गई। इस वाली कैंडल का एक लो मार्क कर लिया, ये बन गया मेरे लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस की लाइन बन गई मेरी अप साइड की। अब अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो इस रेंज के पास से ही हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। अब अगर माइन्यूट ट्रेड एनालिसिस जब आप करोगे तो आपको ये दिखेगा कि प्राइस जब जब हमारे सपोर्ट पर आ रहा है इसके ऊपर एक जंप आ रही है। फिर से देखिए प्राइस ने डाउन साइड की तरफ क्लोज तो कर दिया, बट अगले दिन फिर से जंप आई और वॉल्यूम इंक्रीज हो गई। वॉल्यूम कम हो रही है और अगले दिन ग्रीन में वॉल्यूम इंक्रीज हो गई। मतलब कि अब अगर इसको अप साइड की तरफ जाना है तो वापस से प्राइस को रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करना पड़ेगा।
इस तरह से यहाँ पर जो वॉल्यूम्स की एक्टिविटी हुई है, वॉल्यूम्स कम हो रही हैं, हमारे ही लेवल्स पर वॉल्यूम कम हो रही है और वॉल्यूम जब इंक्रीज हो रही है तो प्राइस हमारा इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पा रहा है और यहीं से वॉल्यूम इंक्रीज हो रही है अपसाइड की तरफ, इस तरह से। मतलब कि इस लेवल की इंपॉर्टेंस हमें मार्केट दिखा रही है। अब अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, because day time frame पर तो हमें पता चल गया कि मेरे पास दो रेंजेस बन गई, एक रेजिस्टेंस एक सपोर्ट, वो वापस से हम आ जाते हैं थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। अभी आपको याद होगा लास्ट सेकेंड लास्ट वीडियो हमने अपलोड किया था जिसके अंदर हमने आपको C H O C H मतलब चेंज ऑफ कैरेक्टर का एक मॉडल दिया था एंट्री एग्जीक्यूट करने के लिए, उसका ये live एग्जांपल है। और उस दिन भी हमने जो चीज़ आपको बताई थी वो ट्रेड हम कर चुके थे और शाम को जब हम ट्रेड एक्सप्लेन कर रहे थे तब हमने उसके ऊपर एक्सप्लेन किया था। आज के दिन में देखिए क्या हुआ है, इंडिगो के अंदर अगर हम देखें तो ये मेरा एक एंट्री का पॉइंट बना, मतलब कि ये एक इंपॉर्टेंट लेवल बन गया जो कि डे टाइम फ्रेम का लेवल है। चेंज ऑफ कैरेक्टर का जो वो वीडियो है ना, उस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर आप देखिएगा। एक एक चीज़ उसके अंदर हमने बड़ी बारीकी से समझाई है, अभी भी हम एक्सप्लेन करेंगे, बट कोशिश कीजिएगा entry pattern C H O C H उसको जा करके देख लीजिएगा। बहुत सारे डाउट्स में भी हो सकता है इसमें क्लियर ना हो तो उस वाले वीडियो में क्लियर हो जाएंगे, बिकॉज ये आप ही के लिए है। आप कोई भी अगर ट्रेड एग्जीक्यूट करो तो इस मॉडल का यूज़ कर लो, बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी आपको। अब यहाँ पर हम थ्री मिनट के टाइम फ्रेम पर आ गए और प्राइस ने क्या मोमेंटम दिखाया है इसको देखते हैं। एक हाई लो, अगेन एक हाई, फिर से एक लो और प्राइस ने वापस एक हाई लगा दिया। ये समझ पा रहे हैं। और एक ये हाई हम इसको मान लेते हैं, लो से हाई लग गया। अब क्या हो रहा है यहाँ पर कि इस वाले एरिया पर प्राइस ने अपना एक सपोर्ट बनाया। यहाँ पर जो लो लगा हमारा, इसने एक सपोर्ट फॉर्म कर दिया इस जगह पर और प्राइस ने हमारे इस सपोर्ट को नीचे की तरफ ब्रेक कर दिया। ये समझ पा रहे हैं, प्राइस हाई की तरफ गया और फिर से नीचे गिर गया और फिर से ऊपर की तरफ चला गया। मतलब कि ये सपोर्ट और एक ये अपना रेजिस्टेंस बन गया और वापस से प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिरा और इसने अपने इस सपोर्ट को ब्रेक कर दिया। मतलब कि अभी ये सपोर्ट और प्राइस अगर हमारे लेवल के नीचे है तो यही सपोर्ट हमारे लिए रेजिस्टेंस का काम करेगा। प्राइस अप साइड की तरफ गया और इसने अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक कर दिया। एक्चुअली आज जो हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया, सेम पैटर्न्स को ध्यान में रखते हुए ही हमने यहाँ पर अपनी एंट्री ली। Stop-Loss जो लगाया, स्विंग का जस्ट हमारा Stop-Loss था इस वाले एरिया का, और बाकी सभी मार्किंग्स हम डिलीट कर देते हैं। देखिए डे टाइम फ्रेम पर हमने आपको एक चीज़ बताई कि कैसे हमने वहाँ पर अपने लेवल्स निकाले हायर टाइम फ्रेम के और लोअर टाइम फ्रेम पर यहाँ पर अपनी एक्टिविटीज़ देखी। तो ये हायर टाइम फ्रेम का लेवल है, एक लेवल अभी हमने डिलीट कर दिया और ये दूसरा लेवल बनता है, इसको भी हम डिलीट कर देते हैं। ये अपना एंट्री का पैटर्न और Stop-Loss का पैटर्न था। बहुत सिंपल स्मूथ, कोई भी ट्रेड आपको एग्जीक्यूट करना है ना, आप इस मेथड से ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो, वापस से फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर आ जाएंगे।
टारगेट्स के लिए हमने क्या सोचा था कि प्राइस हमारा जैसे ही इस वाले लेवल पर आएगा हम यहाँ से निकल जाएंगे। यहाँ से थोड़ा सा और ऊपर राउंड फिगर करते हैं तो एटीन सेवेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास ये वाला एरिया पूरे ट्रेड की हमारी एनालिसिस थी। ये इतना क्रूशियल लेवल था कि अगर प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जाता तो मे बी चांस था कि प्राइस हमारा यहाँ तक जाता और यहीं से एक विक बना करके प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिरने लगता। तो देखते हमारा आर आर रेशियो अगर हमारे फेवर में होता तो हम बाहर निकल जाते। I hope कि बहुत सारी चीज़ें आपकी क्लियर हुई होंगी, क्योंकि इतना टफ है ही नहीं। अगर हम लोग डे टाइम फ्रेम की रीडिंग को थोड़ा थोड़ा सा प्रैक्टिस करके उसको अपने डेली यूज़ में लाने लगे, यूज़ टू हो जाए ना उससे, तो बहुत सारी चीज़ें हमारी सॉल्व हो जाती हैं। कोशिश कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा सीखने की, जितना ज़्यादा समय आप मार्केट को दोगे उतना ही आपके ट्रेड के लिए बेहतर होगा। यहाँ पर देखिए अपने प्रॉफिट्स वगैरह तो टाइम तो काफ़ी हो चुका है, अभी ट्रेड चल रहे हैं थ्री थाउजेंड के अराउंड हम लोग प्रॉफिट में बने हुए हैं। Order book, order book, order book, stop loss अट्ठारह सौ सैंतीस तीस के Stop-Loss हैं। यहाँ पर यहाँ पर देखिए ऑर्डर बुक में कई सारे ऑर्डर्स आपको देख रहे होंगे। तो थ्री फोर्टी नाइन क्वान्टिटीज हमारी, फिर एक क्वांटिटी हमारी जो कि गलती से हमारी कैश एंड कैरी में लग गई, उसके बाद में एम आई एस ऑर्डर फिर से हमने पचास क्वांटिटी का हमारा, तो इस तरह से करके थ्री नाइन्टी नाइन क्वान्टिटीज पूरी बनी हमारी, और वही ऑर्डर अपना अभी तक चल रहा है तीन हज़ार तीन सौ सत्तर के आसपास। मूवमेंट अपसाइड की लग रही है। चलिए अब यहाँ से वापस बाहर ही निकलते हैं। सो ट्रेडिंग बुक में आते हैं, ऑर्डर बुक, यहाँ से अपना stop loss order cancel, cancel order, वापस से पोजीशन बुक में गए, पोजीशन बुक में जा करके स्क्वायर ऑफ, पहले तो कैश एंड कैरी वाले को स्क्वायर ऑफ करते हैं, सक्सेसफुली प्लेस्ड, और अब square off N S C market order. ये क्या हो रहा है? ओह, प्राइस नीचे गिर रहा है काफ़ी। ऑर्डर बुक नाइनटीन क्वांटिटीज़ निकली हैं अभी तक। वापस पोजीशन बुक में आते हैं, मॉडिफाई, मार्केट ऑर्डर पर लगा देते हैं इसको, स्क्वायर ऑफ, पोजीशंस निकल गया। एक ऑर्डर हमारा लगा हुआ है, ऑर्डर बुक में जाते हैं, cash and carry, modify, carry करने का कोई प्लान नहीं है हमारा, इसको स्क्वायर ऑफ, पोजीशन बुक, दो हज़ार दो सौ छिहत्तर रुपये का प्रॉफिट हमने बुक किया। कोई बहुत अच्छा मोमेंटम नहीं, पूरी तरह पूरी तरह से साइडवे मार्केट है। तो तीन सौ निन्यानवे क्वान्टिटीज़ का ऑर्डर जितना था हमारा सारा का सारा निकल चुका है, और एक क्वांटिटी जो हमने यहाँ पर डिलीवरी में उठाई थी उसको भी निकाल दिया मार्केट प्राइस पर। ठीक है, सो परफेक्ट, आज के लिए हमें लग रहा काफ़ी है इतना। <laughs> तो दो हज़ार दो सौ छिहत्तर रुपये का प्रॉफिट है, कोई बहुत अच्छा बहुत बड़ा प्रॉफिट नहीं है, लेकिन ठीक है, सफिशिएंट है। जो Stop-Loss हमने लगाया हुआ था, Stop-Loss हमारा आखिरी तक बचा रहा, मेरे लिए बहुत है उतना। एक मूव जो हम इसके अंदर एक्सपेक्ट कर रहे थे कि प्राइस अगर अप साइड की तरफ है हमें एंट्रीज अगर अपसाइड की तरफ की मिलती हैं तो टारगेट बहुत ज़्यादा चांस थे कि 1875 के मिल जाते हैं, but most of the stock हमारे साइड में ही पड़े रहे हैं अगर हम एच डी एफ सी बैंक को छोड़ दें, because H D F C bank और इसके अलावा कल आपको याद होगा हमने यूट्यूब पर जो वीडियो अपलोड किया था उसमें दो स्टॉक दिए थे, उन्होंने भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया, लेकिन बहुत अच्छा मूव उसके अंदर भी नहीं है बिकॉज मार्केट पूरी तरह से साइडवे मार्केट रही है। चलिए कोई बात नहीं, ये साइडवे वगैरह होना सब चलता रहता है। Stock Selection का जो मेथड है ये हम बार बार आपको बताते हैं। अगर आपके पास स्टॉक्स जो आपकी वॉच लिस्ट में हैं, एक्सपेक्टेशन नहीं लग रही है आपको या वो लेवल पर नहीं मिला, तो आप चुपचाप फटाफट स्टॉक स्क्रीन पर आ जाओ। यहाँ पर आपको वॉल्यूम वाले या फिर प्री मार्केट ओपनिंग सेशन में जिस भी स्टॉक के अंदर आपको लग रहा है कि नहीं ये वाले स्टॉक सही है, हमें उठा लेना चाहिए, वॉल्यूम्स भी अच्छी हैं और आपको आपके लेवल पर आपके सेटअप पर मिल रहा है वो स्टॉक, तो चुपचाप इसको आप ट्रेड कर दो बेझिझक। जैसे हमने आज के दिन ट्रेड किया, पूरी एनालिसिस आप इसके ऊपर कर लो, आपका आर आर रेशियो जो भी है उसके ऊपर बैठा लो, उसके बाद में आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो। थैंक्स एंड आई होप कि काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर हुए होंगे। कोई भी नई चीज़ हमने नहीं बताई है। Stock Selection का जो मेथड है ये ऑलरेडी हम काफ़ी बार आपको बता चुके हैं, आज भी हमने यहीं से स्टॉक सेलेक्ट किया, ये भी हमने क्लियर किया आपको। दूसरी चीज़ डे टाइम फ्रेम की जो रीडिंग्स हैं ये अक्सर हम करते रहते हैं आपके सामने। हाँ, चेंज ऑफ कैरेक्टर, ये जो अपना एंट्री का पैटर्न है, एंट्री का मॉडल है, इसके बारे में जो अभी हमने आपसे डिस्कशन किया, इसके लिए आप पास्ट में जो वीडियो हमने अपलोड किया हुआ है आप उसको देख लो, काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। थैंक्स एंड अब हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में, तब तक के लिए good bye and we will meet again.